हेलो बच्चो कैसे हो आफ सब तो बच्चो लाफ्ट वीडियो में हमने कोश्यन नंबर सेक्स तक किये थे अब हम 7 से करने जा रहे हैं और यह मौस्ट इंपोर्टेंट कोश्यन से पेपर में आने के चांसे बहुत जादा है तो चलो स्टाट करके तो बैसिकली कोश्यन नंबर सेवन फ्रो में पॉइंट ऑन दी ग्राउंड दी एंगल अफ एलिवेशन अफ दी बोटम और टॉप अफ ए ट्रांसमेशन टावर फिफ्ट एड दी टॉप अफ ए बीस मेटर हाइ बिल्दिंग और 45 डिग्री और 60 डिग्री रिस्पेक्टिवली देखो एक ये बिल्दिंग है 20 मीटर हाइ इस बिल्दिंग के टॉप पे एक टावर लगाऊ है और उस टावर की हाइट हमें फाइंड आउट करनी है ये टावर का टॉप ग्राउंड पे किसी पॉइंट पे 60 डिग्री का एंगल फॉप कर रहा है और इसी टावर का बोटम ग्राउंड पे किसी पॉइंट पे 30 डिग्री का एंगल 45 डिग्री का एंगल फॉप कर रहा है तो बताओ हाइट ओफ टावर क्या होगी तो मानलो हाइट ओफ टावर एच है टावर अपना यहां से यहां तक है ठेक है तो बिसिकली बच्चों पहले ही से नाम देते हैं A B C D अब देखो यह C B बिल्डिंग अपनी 20 मीटर की A B टावर है एच टावर के टॉप से ग्राउंड पे इस पॉइंट पे 60 डिग्री का एंगल फॉर्म हो रहा है और टावर के बॉटम से इस पॉइंट पे 45 डिग्री का एंगल फॉर्म हो रहा है तो अब देखो इन ट्रैंगल B C D इस चोटे हाले ट्रैंगल में B C D अगर मैं इस ट्रैंगल की बात करूँ तो इसमें अग देखो यह वाली साइड गीवन है B C हमें पता है height of building हमें पता है तो क्या मैं DC find कर सकता हूँ कैसे देखो इस एंगल के सामने मतलब opposite और यह हो गई adjacent opposite और adjacent किस trigonometry के formula में आती है 10 theta के formula में 10 theta का क्या formula होता है opposite upon में adjacent ठीक है तो यही हम इसमें apply करेंगे 10 theta is equal to opposite upon adjacent ठीटा कितना है बच्चों अपना 45 डिगरी अभी हम चोटे आले triangle की बात कर रहे है तो इस 45 डिगरी एंगल इसके पोविट्फाइड कौन सी है बी सी एड़ेसेंट कौन सी है डी सी ठीक है 1045 डिगरी की value कितनी होती है 1 बी सी हमें 20 दे रखी है height of building और डी सी नहीं पता तो अगर मैं यहां cross multiply कर रहा हूं तो DC की value क्या आएगी 20 मिटर लब यह DC कितना आ गया 20 मिटर अब हम बड़े आले triangle में आते है इंट triangle ADC बड़े आले में ADC देखो इनी दो साइडों का काम है एक AC और एक CD मतलब इस angle के opposite और adjacent केवल इनी दो साइडों का काम है ठीक है और यह किस formula में आ रही है 10 theta के यह cost theta के formula में भी आती है तो आप वो भी use कर सकते है ठीक है हम use कर रहे है 10 theta का 10 theta is equal to opposite upon adjacent यहाँ पर theta कितना है हम बड़े आले triangle की बात कर रहे है बच्चो ACD इसमें theta कितना है 60 degree तो 10 60 degree is equal to इसके अपोविट side इस angle के अपोविट fed कौन सी है यह पूरी AC क्योंकि बड़े आले triangle की बार तो रही है तो AC कितनी AC अपोवन में adjacent DC adjacent मतलब साथ वाली तो इस angle के साथ हाली कौन सी है यह यह hypotenuse अपनी 1060 की value होती है बच्चो under root 3 और AC कितनी होगी यह BC 20 है और AB H है तो यह total कितनी होगी H plus 20 और DC अभी हमने find out की थी 20 meter तो यहां से हम H की value find out कर सकते बच्चों यह 20 इदर जाएगा 20 under root 3 is equal to H plus 20 20 under root 3 minus 20 is equal to H तो मैं यहां से 20 का common लेलूँगा यह बच्चे का under root 3 minus 1 यह high tag यह हमारी tower की तो most important questions चल रहे है बच्चों इस chapter के आने के chances काफी high है तो इन्हें revise करके जरूर जाना question number 7 से 15 अब देखो बच्चों question number 8 if statue 1.6 meter tall stand on the top of pedestal from a point on the ground the angle of elevation of top of statue is 60 degree बच्चों pedestal क्या हता है pedestal basically जिस पर statue खड़ा हो तो statue के base को हम कहते है pedestal मान लो यह एक pedestal है जिसके उपर statue खड़ा हुआ है यह रहा अपना statue ठीक है तो इस यह जो statue है यह अपना 1.6 meter tall है ठीक है तो इस statue के top से ground पे किसी point पे 60 degree का angle form हो रहा है ठीक है और इसी same point से pedestal के top से इस pedestal का top यह होगा इससे form हो रहा है 45 degree का angle तो find करो इस pedestal की height हमें यह वाली height find out करनी है बच्चो इसको h मान लो यह हमें find out करनी है ठीक है और यह statue मान लो यह A B C D तो यह A B अपना क्या है statue और इसकी height कितनी दे रहा है 1.6 meter हमें क्या निकालना है CB H ठीक है तो पहले छोटे आले triangle मा आओ बच्चो इन triangle B D C देखो बच्चो B C और D C हमें यह दो ही side चीए ठीक है तो यह दोनों side किसमें आ रही है इस angle के सामने वाली और साथ वाली अपोविक्ट और adjacent 10 theta में 10 theta का formula होता है पोविट अपॉन में adjacent ठीक है 10 theta is equal to पोविट अपॉन adjacent तो theta कितना बच्चो यहां पे हमारा 45 degree और इसके पोविट 5 BC और adjacent कौन सी है DC एडजस्टेंट मतलब और 10 45 की वैल्यू क्या होती है बच्चो 1 BC कितनी हमने H मान रखिए DC हमारे पास है नहीं इसे ऐसे लिख लो ठीक है तो DC को मैं इधर लेकर आऊंगा तो DC किसके बराबर आ जाएगी एच की मतलब DC कितनी आगी यह भी एच आगी ठीक है तो अब मैं बड़े आले ट्रेंगल में आऊंगा इंट्रेंगल ACD ACD इस बड़े आले ट्रेंगल की बात हो रही है इस बड़े आले ट्रेंगल में ठीटा कितना है 60 डिगरी ठीक है तो हम लेंगे 10 60 डिगरी क्यों क्यों क्योंकि हमें एक अपोविट वाली साइड और एक एडज़स्मेंट फाइड बस इनी से काम है इसलिए और यह दोनों हमारी 10 ठीटा में आपती है इसलिए मैं 10 ठीटा ले रहा हूँ 10 ठीटा is equal to अपोविट कौन सी है AC और एडज़स्मेंट कौन सी है DC AC क्यों क्योंकि बड़े आले ट्रेंगल की बात हो रही है अब की बार ठीटा कितना है अपना 60 डिगरी और AC AC पूरी इतनी तो H है और AB है 1.6 तो एट टोटल AC कितनी हो जाएगी H प्लस 1.6 अपन में DC हमारी H यानि कल की आई थी 1060 की वैली होती है बच्चों अंडर रूट 3 H प्लस 1.6 अपन H यह H इदर जाएगा तो यह हो गया H अंडर रूट 3 is equal to H प्लस 1.6 इस H को में इदर लेकर जा रहा हूँ इदर प्लस का है इदर आ जाएगा negative 1.6 H को यहां से common ले लो अंदर बच्चा अंडर रूट 3 minus 1 is equal to 1.6 तो यह अंडर रूट 3 minus 1 यह यह multiply में इदर जाएगा divide में आ जाएगा तो बच्चों यह निकल गी हमारी height height क्या आई हमारी height आई 1.6 अपॉन अंडर रूट 3 minus 1 लेकिन हम इसे यहां नहीं छोड़ेंगे क्यों क्योंकि कभी भी हमें denominator में root answer में नहीं छोड़ना अगर root आभी जाए denominator में denominator में तो क्या करना है हमें उसे rationalize करना है rationalize कैसे करते बच्चों same debit को अंडर रूट 3 minus 1 को हम उपर नीचे multiply कर देंगे उसका sign change करके under root 3 plus 1 अब उन में under root 3 plus 1 उपर नीचे हमने इसे multiply कर दिया अब 1.6 into में under root 3 plus 1 यह उपर multiply हो गया और नीचे देखो बच्चों under root 3 minus 1 under root 3 plus 1 तो यहां नीचे identity बन रही है a minus b और a plus b यह किसके बरावर होती है बच्चों a square minus b square क्यों होती है a minus b और a plus b तो देखो इसको हम ऐसे लिख सकते है यह नीचे यही form बन दिया a minus b और a plus b ठीक है तो यह हमारा हो गया 1.6 into under root 3 plus 1 अब उन में a का square under root 3 का square minus में 1 का square 1.6 into under root 3 plus 1 अब उन में इसके square से root कट जाएगा क्या बचेगा 3 minus 1 का square 1 तो नीचे क्या बचा 3 minus 1 2 लिख रहा हो में यापे 2 और इस 2 से यह 1.6 कट जाएगा 0.8 पे तो मारा अंसर कितना है बच्चे 0.8 under root 3 plus 1 तो इसे note down कर लो यह सारे important स्वाल चल रहे है अगला कॉशन है बच्चे हमारा कॉशन नमबर 9 कॉशन नमबर 9 क्या रहे है बच्चो देखो the angle of elevation of top of a building from the foot of the tower is 30 degree and the angle of elevation of the top of tower from the foot of building is 60 degree एक बच्चो यह एक बच्चो यह एक बच्चो यह एक बच्चो यह एक टावर है तो the angle of elevation top of building from the foot of tower तो इस building के top से इस tower के foot पे एक angle of elevation बन रहे है वो है 30 degree कितना 30 degree ठीक है कोफिय नंबर 9 है and the angle of elevation of top of tower from the foot of building is 60 degree और tower के top से building के foot पे angle बन रहे है 60 degree ठीक है if the tower is 50 meter high अगर tower की height 50 meter है तो find करो height of building इस building की height हमें find out करने है building ये थी tower ये था ठीक है तो building की height मैंने h मान ली तो चलो start करते हैं बच्चो देखो प्रोसेस क्या है ये टावर की height दे रखी है यहाँ एक ठीक है इसकी मदद से मैं इस वाली side को निकाले हुआ इस side को निकाल कर अब इस आले ट्रेंगल में मेरे पास ये 30 degree theta है और ये side मिल जाएगी मुझे तो उसकी मदद से मैं सबसे पहले आओ इस आले ट्रेंगल में इस ट्रेंगल ए बी सी तो इस ट्रेंगल में एंगल कितना अपना 60 degree ठीक है तो हमें ये इन दो साइडों की जुर्थ है इसके अपोविट इस ठीटा के अपोजिट और इसके एडजस्ट किस में आती है 10 ठीटा में 10 ठीटा कितना होता बच्चो अपोजिट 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 में एडजस्ट ठीक है ठीटा कितना है बच्चो 60 degree और इसके अपोजिट A B है अपनी और एडजस्ट है C B तो 10 शिफ्टी डिगरी की वेली होती है रूट अंडर रूट 3 और A B की 50 की वन है C B की हमें निकालनी है तो यहां से C B कितना आ गया बच्चो 50 अपोजिट रूट 3 तो C B कितना आ गया 50 अपोजिट रूट 3 तो अब हम इस अले ट्रेंगल की बात करेंगे D B C की इन ट्रेंगल D B C देखो हमारे पास ये वाली साइड है ये हमें निकालनी है इस ठीटा के अपोजिट वाली साइड हमें निकालनी है एडजसेंट फैड गिवन है यह दोनों फैड किसमें आपती है 10 थेटा में तो यहां भी वही लगना है 10 थेटा, थेटा कितना है 30 डिग्री, अपोजिट अपॉजिट अपॉण एडजसेंट, अपोविट कौन सी है DC और एडजसेंट कौन सी है BC 10 30 डिग्री की वैल्यू 1 अपॉण अंडर रूट 3 और DC की H, हमने इसको H माना है बिल्डिंग की हाइट यही हमें निकालनी है और BC 50 अपॉण अंडर रूट 3 50 अंडर रूट 3 तो यहां से H की वैल्लू क्या आजाएगी बच्चों 50 को मैं इदर लेकर जा रहा हूँ 50 अपॉण रूट 3 और यह रूट 3 नीचे आजाएगा उपर आजाएगा Sorry, एक सेकेंड यहां से H की वैल्लू आजाएगी बच्चों 50 अपॉण रूट 3 इंटू रूट 3 तो 50 अपॉण रूट 3 इंटू रूट 3 क्या हो जाएगा 3 इसको हम ऐसे भी लिख सकते बच्चों 16 is 2 2 by 3 तो अगला कोश्चन देखो बच्चों तो बच्चों दो पॉल है इक्वल हाइट के कैसे? इक्वल हाइट के यह रहे हैं दो पॉल है इक्वल हाइट के अगर इसकी हाइट एच्च है तो इसकी हाइट भी एच्च है ठीक है? और यह रोड के दोनों साइट खड़े हुए मतलब इनके बीच में एक रोड है रोड है और यह रोड के दोनों साइट खड़े हुए दोनों की हाइट इक्वल है तो इनके बीच में किसीबी एक point फे माल लो वो point यहां है ठीक है उस point फे कि एक pole के top से angle बन रहा है 60 degree और दूफरे pole के top पे angle बन रहा है 30 degree ठीक है तो find the height of the pole if this road is 80 meter wide कितना तो जो ए रोड है इन दो poles के बीच में वो कितना wide है 80 meter उसकी length है 80 meter ठीक है हमें find out करना है height of pole and the distance of this point from each pole ठीक है पहले हम height of pole निकाल रहे है देखो ये रोड 80 meter चोड़ा है 80 meters ठीक है अगर मैं इस आले portion को A, B, C, D अगर मैं इस आले portion को X मान लूँ इतना BC को मैं X मान लूँ तो feed कितनी हो जाएगी 80 minus X क्यों क्योंकि B, D पूरा 80 है ये पूरा 80 है ये X हो गया तो ये हो गया 80 minus X ओके अब आओ इस वाले triangle में B, C, D E E, D, C में N triangle E, D, C देखो बच्चो ये वाली side हमारे पास है CD 80 minus X हमें निकालनी है ED H मतलब इस angle के opposite वाली और adjacent वाली इन दो side का ही काम है और ये किसमें आ रही है 10 theta में 10 theta 10 theta के आपता है opposite upon adjacent तो इस angle के opposite कौन सी side है ED upon में adjacent इस angle के adjacent कौन सी है CD ठीटा की value कितनी है बच्चों यहाँ 60 degree और ED की हमने H assume कर रखिये और CD कितनी है 80 minus X 1060 होता है बच्चों root 3 तो यहाँ से H की value क्या आई under root 3 into 80 minus X 80 minus X इसे equation 1 के लो यह अपनी equation बच्चों अब हम आते हैं इस वाले triangle में बच्चों in triangle sorry इसमें अभी हमने वर्क किया था अभी में इसमें आ रहे A, B, C तो देखो यह X यह B, C वाली side हमने हमारे पास है X हमें कौन भी चाहिए? A, B ठीक है? तो same इस एंगल के अभीट वाली अभीट वाली, अभीट वाली, अभीट वाली, किस में आती है? 10 थीटा में 10 थीटा इस इगल टू A, B है अपनी वाच्चो, H और B, C है वाच्चो, अपनी X ठीक है? 10 थर्टी डिगरी के वाली और T है 1 अपन अंडरूट 3 H अपन X तो यहां से H की वाली कितनी आई वाच्चो? X अपन अंडरूट 3 तो इस वाली को जो यह equation 2 है इस वाली को मैं equation 1 में पुट कर दूँआ equation 1 में हमारा H क्या था? अंडरूट 3, 80 माइनस X पहले equation 1 लिख रहा हूँ मैं, क्या थी हमारी? H is equal to अंडरूट 3, 80 माइनस X तो इस H में इस equation में मैं H की जगें क्या पुट कर रहा हूँ? X upon अंडरूट 3 80 माइनस X यह अंडरूट 3 इदर जाकर multiply होगा रूट 3 के साथ तो यह क्या बन जाएगा? 3 रूट 3 इंटू रूट 3 कितना होता है? 3 यह बच्चो 80 माइनस X X आया हमारा 240 माइनस X 240 माइनस 3X 3 को अंदर multiply कर दिया 3X को इदर बेजिऊंगा तो यह आजाएगा 4X is equal to 240 और X की value यहां से कितनी आई? 60 तो बच्चो अगर BC हमारा X था तो यह कितना आया? 60 तो CD कितना होगा? 80 माइनस X which is 20 तो एक pole से इस point की डूरी है 20 मिटर और दूफरे pole से इस point की डूरी है 60 मिटर अब हमें इस H की value find out करनी है तो H की value क्या होगी बच्चो? इस equation 2 में यह X upon under root 3 में X की value put कर दो 60 60 upon under root 3 60 को मैं लिख सकता हूँ बच्चो? 3 into 20 upon under root 3 और 3 किस पे कट जाएगा under root 3 पे? root 3 पे क्यों? क्योंकि मैं पता है root 3 into root 3 कितना होता है? 3 तो 3 को मैं लिख सकता हूँ इस वाले 3 को root 3 गुना root 3 तो नीचे के एक root 3 से उपर का root 3 कट जाएगा बचे क्या? root 3 तो हमारी height कितनी आई बच्चो? 20 root 3 height आई हमारी दोनों की same है equal है 20 under root 3 और एक पोल से इस point की दूरी है 20 और दूफ्रे पोल से इस point की दूरी है 60 तो बच्चो अब हम करेंगे question number 10 so ये हमारा question number 10 ही था अब हम कर रहे question number 11 question number 11 सायद हम कोई question चोड़ गए miss कर गए हम कोई question कोई नहीं बाद में देखते है question number 11 करते है हम तो एक कैनाल है एक नदी है ठीक है उसके साइड में खड़ा हुआ एक टावर ठीक है ये एक टावर है ठीक है तो ये नदी की width है ठीक है अब नदी के दूफ्रे point दूफ्री bank पे मतलब दूफ्रे किनारे पे एक point है उस point पे जो angle बन रहा है वो है 60 degree ठीक है तो river यहां से यहां तक है ठीक है river के एक end पे खड़ा हुआ है टावर और दूफ्रे end पे जो point है उससे angle बन रहा है tower के top से 60 degree ठीक है और हम थोड़ा सा और आगे जाएंगे तो हमें एक और point मिलेगा जिससे tower के top पे 30 degree के angle बन जाए angle of elevation find the height of tower and width of the canal तो हमें इस canal की width निकालनी है और इस tower की height निकालनी है इस tower की height को हम h मान लेते है और इसको x और जो यह point है A, B, C, D जो है C, D है यह इन्होंने हमें 20 meter दे रखा है 20 meter given है तो बच्चों हमें इस tower की height निकालनी है और इस canal की width निकालनी है देखो, ज्यांसे देखो सबसे पहले हम इस छोटे आले triangle में आते है इन triangle A, B, C इन triangle A, B, C तो देखो A, B, H है C, B, X है तो एक कौनफी दो side है इस वाले angle के अपोविट और adjacent साथ हाली side है यह किसमें आती है 10 theta में 10 theta is equal to A, B upon C, B अपोविट upon adjacent theta कितना है? 60 degree 10, 60 degree is equal to A, B हमने H assume की है और C, B X 10, 60 की value होती है under root 3 is equal to H upon X यहां से H कितना आ जाएगा बच्चो? under root 3 X यह होगी हमारी equation 1 अब आओ बड़े आले triangle में in triangle A, B, D इस बड़े आले में A, B, D ठीक है same 10, 30 degree क्यों? अपोविट upon adjacent हमें यही चीए अपोविट कौन सी है? A, B इस 30 degree के अपोविट सामने वाली side कौन सी है? A, B adjacent कौन सी है? D, B 10, 30 की value होती है बच्चो 1 upon under root 3 तो A, B कितनी आई है हमारी? हमने H assume करकिया है और D, B कितनी होगी? 20 plus X 20 plus X तो यहां से H कितना आगया? 20 plus X upon में under root 3 यह होगी हमारी बच्चो equation second अगर हम equation second में H की value put कर दे देखो यह equation second तो put the value of H from equation 1 equation 1 से equation 1 में जो H की value आई थी अगर वो इसमें हम put करें तो मैं H की जंगे लिख रहा हूं बच्चो under root 3X equation 1 से जो आया था यह 20 plus X upon में under root 3 यह root 3 इदर multiply होने जाएगा तो यह root 3 के साथ multiply होके क्या हो जाएगा 3X root 3 into root 3 3X is equal to 20 plus X इस X को इदर वे जूँआ तो यह हो जाएगा 3X minus X is equal to 20 2X is equal to 20 और X कितना है बच्चो 10 तो X की value आगी बच्चो 10 मतलब कि जो यह हमारी कैनाल है यह कितनी चोड़ी है 10 मीटर चोड़ी है ठीक है अच्छा height of tower यह कैसे निकालेंगे इस formula में जो H is equal to under root X है sorry इस equation में अगर हम X की value पुट कर दे 10 तो हमारी H आजाएगी कितनी 10 under root 3 equation 1 में X की value पुट कर दो आपकी height आजाएगी tower की ठीक है बच्चो अब हम करते है question number 12 आपकी vers अच्छा क्यक्टपै अग hem आपकी खाते है अवरे आपकी different आपकी आ DIY ky आपकी है आपकी की आचदाएखआवे